पंजाबी सिंगर और कांग्रेस नेता सिद्धू मूसेवाला हत्याकांड में ताबड़तोड़ एक्शन जारी है। संदीप उर्फ केकड़ा महाकाल के बाद अब पुलिस ने लॉरेंस बिश्नोई गैंग के शूटर संतोष जाधव को गुजरात से गिरफ्तार किया है। पुणे की ग्रामीण पुलिस ने गिरफ्तारी के बाद जाधव को 12 जून देर रात मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया। उसे 20 जून तक रिमांड पर जेल भेजा गया है। पुलिस की जानकारी के मुताबिक जाधव को 2021 में पुणे जिले के मंचर पुलिस स्टेशन में दर्ज एक हत्या के मामले में गिरफ्तारी में लिया गया है। वह एक साल से फरार चल रहा था। उसका और नागराथ सूर्यवंशी का नाम मूसेवाला हत्याकांड में सामने आया था। जाधव को पनाह देने के आरोपी सिद्धेश कांबले उर्फ महाकाल को भी पुलिस गिरफ्तार कर चुकी है। बिश्नोई गिरोह के सदस्य महाकाल को पिछले सप्ताह मंचर थाने में दर्ज मकोका के एक मामले में गिरफ्तार किया गया था। मूसेवाला हत्याकांड के सिलसिले में दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल और पंजाब पुलिस ने भी उनसे पूछताछ की थी। जब Mumbai पुलिस ने सलमान खान और उनके पिता सलीम खान को धमकी भरे पत्र के संबंध में महाकाल से पूछताछ की तो जाधव के बारे में भी जानकारी मिली। उसके बाद पुणे पुलिस ने जाधव का पता लगाने के लिए पिछले सप्ताह कई टीमों को गुजरात और राजस्थान भेजा था। संतोष जाधव भी लॉरेंस बिश्नोई गैंग का शूटर है, जिसने सिद्धू मूसेवाला की हत्या में शामिल होने की बात स्वीकार की थी। संतोष उन आठ शूटरों में शामिल है जिन पर पुलिस को शक है कि उनमें से तीन शूटर पंजाब, दो हरियाणा, दो महाराष्ट्र और एक राजस्थान का रहने वाला है। संतोष जाधव के खिलाफ महाराष्ट्र पुलिस ने मकोका के तहत मामला दर्ज किया है। पुणे पुलिस बिश्नोई से इस बात का भी पता करेगी कि महाराष्ट्र के कितने लोग उसकी गैंग में शामिल हैं। संतोष जाधव पुणे के करीबी खेड़ तहसील का रहने वाला है। दरअसल सिद्धू मूसेवाला हत्याकांड की तहकीकात कर रही पुलिस के हाथ संतोष जाधव का एक फोटो लगा था। इस फोटो में जाधव गैंगस्टर Arun Gowali की पत्नी आशा गवली के साथ नजर आया था। जानकारी के मुताबिक महाकाल को पता था कि मूसेवाला की हत्या होने वाली है, क्योंकि लॉरेंस बिश्नोई गैंग को कनाडा से चला रहे विक्रम बराड़ ने उसके साथ मूसेवाला को लेकर कई बार बातचीत की थी। पुलिस अधिकारी ने बताया कि मूसेवाला की हत्या की तारीख यानी उनतीस मई से सप्ताह भर पहले से महाकाल विक्रम बराड़ से संपर्क में था। सिद्धू मूसेवाला के हत्याकांड का मुख्य किरदार संदीप उर्फ केकड़ा की भी गिरफ्तारी हो चुकी है। केकड़ा ने ही मूसेवाला की रेकी की उससे फैन बनकर करीब 45 मिनट तक बातचीत किया था और सेल्फी भी ली थी। उसके बाद विदेश में बैठे गोल्डी बरार को रेकी की पूरी जानकारी दी थी। पंजाब पुलिस की पूछताछ में केकड़ा ने बताया था कि मूसेवाला की रेकी की डील पंद्रह हजार रुपए में हुई थी।
वो कई बार रेकी करने गया था। जांच में यह भी सामने आया कि तेरह बार केकड़ा की फोन पर गोल्डी बरार से बातचीत हुई थी। उनतीस तारीख को जिस दिन सिद्धू मूसेवाला की हत्या हुई, उस दिन केकड़ा ही वो शख्स था जिसने गोल्डी बरार को ये जानकारी दी थी कि मूसेवाला निकल गया है, उसके साथ सिक्योरिटी नहीं है और वो बुलेट प्रूफ गाड़ी में भी नहीं है। आपको बता दें कि पंजाबी सिंगर और कांग्रेस नेता सिद्धू मूसेवाला की 29 मई 2022 को गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। मूसेवाला की हत्या में आठ शूटरों के नाम शामिल होने का शक है और जांच एजेंसियों को अब तक जो सुराग मिले हैं उनमें यही आठ चेहरे हैं जिन्हें सिंगर का शूटर माना जा रहा है। अब तक की पुलिस तफ्तीश के मुताबिक आठ ऐसी तस्वीरें जारी हुई जिनके चेहरे के बारे में माना जा रहा है कि सिद्धू मूसेवाला पर इन्हीं आठ लोगों की बंदूकों ने मौत की गोलियां बरसाई थी। तीस गोलियों ने सिद्धू मूसेवाला के जिस्म में चौबीस छेद कर दिए थे। पुलिस लगातार इस हत्याकांड की जांच कर रही है और छानबीन भी कर रही है। लॉरेंस बिश्नोई जो कि दिल्ली के तिहाड़ जेल में बंद है, उसे भी रिमांड पर लेकर पूछताछ की जा रही है। पुलिस के हत्थे कई शूटर चढ़ चुके हैं। हालांकि बिश्नोई को भी इस बात का डर सता रहा है कि कहीं उसका एनकाउंटर न हो जाए। शायद इसी वजह से बिश्नोई ने कोर्ट में राज्य पुलिस को नहीं सौंपने और शिफ्ट नहीं करने की अर्जी भी लगाई थी, जिसे कोर्ट ने खारिज कर दिया है। लेकिन एक के बाद एक पंजाब पुलिस और तमाम राज्यों के पुलिस को बिश्नोई गैंग के शूटरों की जानकारी मिल रही है और उस पर वो हथकंडे भी कस रहे हैं। आप देखते रहिए News Tak.